वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free Telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation which is the part of study for civil services. दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं UPsssc vdo के एग्ज़ाम के लिए सामान्य हिंदी में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है कारक। तो आज हम पढ़ेंगे कारकों के बारे में। हिंदी में आठ कारक होते हैं और आठों के बारे में हम जानेंगे, एक एक करके सबको डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कारक के अगर भेद की बात करें तो कारक के प्रकार कितने होते हैं या फिर कहें कारकों की संख्या कितनी होती है, तो कारक होते हैं आठ। एक होता है कर्ता कारक, फिर होता है कर्म कारक, करण कारक, संप्रदाय कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक और संबोधन कारक। ये कारक वो होते हैं जो सेंटेंस में संबंध को दर्शाएं, ठीक है, या फिर, अ, किसी को क-, कर्ता का संबंध दर्शाए, तो सेंटेंस के बीच में ये प्रयोग किए जाते हैं। आप जब वाक्य बनाएँगे तो वहाँ पर बीच में ये जो आपका का आता है, की आता है, के आता है, से आता है, ये सब क्या है, कारक ही हैं अलग-अलग। लेकिन इस आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन सा कारक, अ, होता है। जैसे से आपसे पूछा, आपको एक वाक्य लिख के दे दिया, उसमें बीच में से का प्रयोग हुआ है, जैसे कि राम ने, अ, राम ने सीता से कहा, तो अब यहाँ बीच में से प्रयोग हुआ है, तो से कौन सा कारक है। ऐसे आपसे अलग-अलग कारकों के बारे में पूछ सकते हैं कि उपयुक्त वाक्य में कौन सा कारक है, तो वहाँ पर आपको पहचानना होगा। अब ये पहचानेंगे कैसे, इसके लिए आपको ये टेबल याद करनी होगी कि कौन सा कारक किससे बनता है। जैसे कि कर्ता, कर्ता क्या होता है, जो काम करे, तो कर्ता, कर्ता के साथ क्या आता है, ने, कर्ता ने, और ये कितना प्रथमा होता है, ये संबोधन तक कितना, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी और संबोधन, ये क्या है, ये होते हैं। तो प्रथमा विभक्तियाँ इस एक प्रकार से आपकी जो संस्कृत से ये लिया गया है, कुल मिलाकर व्याकरण हिंदी की कहाँ से, संस्कृत से आई है, तो संस्कृत में होती हैं विभक्तियाँ। तो ऐसे ही कर्ता को आपको याद रखना है, हालाँकि आपको ये याद नहीं रखना और ये पूछा भी नहीं जाएगा एग्जाम में। आपको याद रखना है कि कर्ता, अगर आपने, अ, कहीं पर आपने सेंटेंस में नहीं देखा तो आप समझ जाएँगे कि वहाँ पर कौन सा कारक है, कर्ता कारक है, ठीक है, मतलब कर्ता की प्रधानता है, जो काम कर रहा है उसके बारे में बताया गया है। कर्म, जिस पर क्रिया का फल पड़े उसको कर्म कहते हैं, तो कर्म को। करण क्या होता है, काम करने का साधन या फिर क्रिया होती है, तो करण कहाँ पर, करण कारक वहाँ पर होता है जहाँ पर से आ जाए, के द्वारा आ जाए। राम के द्वारा श्याम को पुस्तक दी गई, अब यहाँ के द्वारा आया तो के द्वारा क्या बता रहा है, करण बता रहा है कि काम करने का साधन कौन है, राम है। राम ने किसको पुस्तक दी, श्याम को दी, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, करण कारक हो जाएगा, तृतीया विभक्ति।
संप्रदाय कारक जिसके लिए किया गया जाए, जो काम है वो जिसके लिए किया जाता है वहाँ संप्रदाय होता है, जैसे को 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 या फिर के लिए। जैसे कि सीता के लिए गीता बाजार गई, तो यहाँ पर के लिए आ गया। अब जिसके लिए काम किया गया, किसके लिए? सीता के लिए काम किया गया। किसने किया? गीता ने किया, तो यहाँ पर संप्रदाय कारक हो गया। अपादान से प्रश्न बहुत पूछा गया है एग्जाम में, तो जिससे कोई वस्तु अलग हो, जैसे कि पेड़ से पत्ते गिर रहे हैं। अब से तो यहाँ पर भी आ रहा है और से करण में भी आया था, लेकिन करण में काम करने के साधन के तौर पर आया था। अब यहाँ पर जो आ रहा है अधिकरण, तो यहाँ कंफ्यूज नहीं होना, अधिकरण कारक वही होगा जहाँ पर किसी चीज़ से वस्तु का अलग होना दिखाया जा रहा है। जैसे पेड़ से पत्ता गिर रहा है, ठीक है, या फिर बड़ी चट्टान से कोई छोटा टुकड़ा गिर रहा है, छोटा पत्थर गिर रहा है, तो जहाँ पर किसी चीज़ से कुछ अलग हो रहा है, किसी पदार्थ से कुछ अलग हो रहा है, मतलब अलग होने का भाव दिख रहा है आपको अगर सेंटेंस में, तो आप वहाँ पर अधिकरण कारक लगाएंगे, ठीक है। तो वहाँ पर आपका अधिकरण, वहाँ पर आपका अपादान कारक हो जाएगा, सॉरी अपादान है, अधिकरण नहीं है, अपादान कारक हो जाएगा, जिससे कोई वस्तु अलग हो, ठीक है। अलग होने के अर्थ में से का प्रयोग करते हैं। संबंध जहाँ पर दिखाया जाए, जो एक शब्द शब्द का दूसरे से शब्द से संबंध दिखाए, शब्द को जोड़े, जैसे कि का, की, के, रा, री, रे। जैसे कि गीता, गीता श्याम की बेटी है, तो यहाँ पर क्या है, बेटी है वो, तो यहाँ पर आपको वो दिखा दिया, संबंध दिखा दिया। आपके पिता का नाम आप बताएं कि आप इनके बेटे हैं, आप इनके बच्चे हैं, तो यहाँ संबंध दिखा रहे हैं। किसी से संबंध जहाँ पर दिखाया जाए वहाँ पर संबंध कारक होता है, और इसके बीच में का, की, के, रा, री, रे ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं। फिर अधिकरण, अधिकरण कहाँ पर होता है, जो क्रिया का आधार हो, जैसे कि में और पर, वहाँ पर अधिकरण हो जाएगा। संबोधन जिसमें किसी को पुकारा जाए, संबोधित किया जाए, हे, हो, अरे, ठीक है, ठीक है, हे राम, ये क्या है, संबोधन है। हे भगवान, अरे राम, ये क्या हो गया, ये संबोधन हो गया। तो अरे हो, अरे, ये सब क्या है, संबोधन कारक हो जाते हैं। क्लियर है। तो यहाँ पर हमने कारकों को जाना। अब ये आपको क्या करना है, रट लेना है। रटेंगे कैसे, ऐसे रटेंगे, स्पीड में आपको बोलना है, कम से कम नहीं तो पाँच से दस बार बोलना है, आपको याद होने लगेंगे, ठीक है। जैसे कि आपने कोई पोएम याद करते हैं, कोई कविता याद करते हैं, तो स्पीड में बोलते रहते हैं ना, बोलते जाएंगे बोलते जाएंगे तो वो पूरी आपको लय से याद हो जाती है, एक के बाद एक के बाद एक लाइन याद हो जाती है। तो ऐसे ही आपको इनका अभ्यास करना है, तो आपको ये याद हो जाएंगे और फिर आपसे कभी गलत नहीं होंगे। ऐसे याद करना है, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से अलग होने के अर्थ में, संबंध का के की, अधिकरण में पेपर और संबोधन हे भो अरे, ठीक है। ये आपको क्रम से ऐसे बार बार रटना है, बार बार आपको बोलना है, तो आपको ये याद हो जाएंगे एक से दो दिन में। क्लियर है।
तो यहाँ पर अभी तक हमने कारकों के बारे में जाना और उनसे कैसे वो बनते हैं उनके बारे में जाना। अब यहाँ पर विभक्ति देखते हैं। सभी कारकों की स्पष्टता के लिए संज्ञा या फिर सर्वनाम के आगे जो प्रत्यय लगाया जाता है उन्हें व्याकरण में विभक्तियाँ कहा जाता है अथवा इसी को परसर्ग कहते हैं। विभक्ति से बने शब्द रूप को पद कहा जाता है। शब्द जो है संज्ञा या फिर क्रिया होंगे और बिना पद बने वाले जो वाक्य हैं उसमें नहीं चल सकते। ऊपर सभी कारकों में विभक्त चिन्ह दे दिए गए हैं। ठीक है, आपको बताया गया है कि विभक्त चिन्ह कौन सा है, जैसे कि कर्ता है वो प्रथमा विभक्ति में रहेगा, है, फिर क्रिया है वो द्वितीया में रहेगा। तो यहाँ पर आपको विभक्त चिन्ह भी दे दिए गए हैं कि कौन सा कारक किस विभक्त चिन्ह में रहता है। विभक्तियों के प्रायोगिक विशेषताएं अगर देखें तो प्रयोग की दृष्टि से हिंदी कारक की विभक्तियों की कुछ अपनी विशेषताएं होती हैं। इनका व्यवहार करते समय कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि सामान्यतः विभक्तियां स्वतंत्र होती हैं, इनका अस्तित्व भी अपना स्वतंत्र होता है। चूँकि ये काम शब्दों का संबंध दिखाता है और इसलिए इसका अर्थ नहीं होता, जैसे कि ने, से आदि, इनका पर्टिकुलर एक अर्थ तो नहीं निकल रहा है, ये तो किसी से ना किसी से संबंध ही दर्शा रहे हैं। ठीक है, लेकिन इनके उपयोग से सेंटेंस को पूरा किया जाता है। सेंटेंस का जो एक्चुअल अर्थ है वो बताया जाता है कि सेंटेंस किसके बारे में है। इसके बाद है हिंदी की विभक्तियों में जो है विशेष रूप से सर्वनाम के साथ प्रयुक्त होने पर प्रायः विकार उत्पन्न कर उनसे मिल जाती हैं, जैसे कि मेरा, हमारा, उसे, उन्हें। विभक्तियां प्रायः संज्ञाओं या फिर सर्वनामों के साथ ही आती हैं, तो किसी ना किसी संज्ञा या फिर सर्वनाम के साथ आएंगी। अब जैसे कि राम है, श्याम है, किसी का नाम ही है। पेड़ से पत्ता गिर रहा है तो अब पेड़ भी संज्ञा है, पत्ता भी संज्ञा है, ठीक है ना। तो ये किसी की ना किसी संज्ञा या फिर सर्वनाम के साथ ही आएंगी। जैसे मोहन की दुकान से यह चीज़ आई है तो यहाँ पर मोहन क्या हो गया, संज्ञा हो गया, और की आपका क्या हो गई, विभक्ति हो गई, तो किसी ना किसी संज्ञा या फिर सर्वनाम से आएंगी। ठीक है, या फिर आपने मेरा, मेरा यह पेन है, मेरा जो है, मेरा इनसे यह संबंध है, कुछ भी अगर आपने मेरा या फिर हमारा, हमारे देश की, हमारे देश की आन बान शान, ऐसे कुछ भी कहा तो हमारा आपने क्या है, सर्वनाम यूज़ कर लिया, उसे सर्वनाम ऐसे कर लिया। ठीक है, तो संज्ञा के स्थान पर अगर आपने सर्वनाम का भी प्रयोग किया है तो उसके साथ भी विभक्तियाँ आ सकती हैं। इसके बाद इसका प्रयोग देखें तो हिंदी व्याकरण में विभक्तियों के प्रयोग की जो विधि है वो निश्चित होती है। दो तरह की विभक्तियाँ हैं, विश्लिष्ट होती हैं विभक्तियाँ और संश्लिष्ट होती हैं। संज्ञाओं के साथ आने वाली विभक्तियों को विश्लिष्ट कहा जाता है, अर्थात अलग रहती हैं। जैसे राम ने वृक्ष पर, लड़कों को, लड़कियों के लिए, ये सब सर्वनाम के साथ आई। इसके अलावा सर्वनाम के साथ जो विभक्तियाँ संश्लिष्ट, जो, जो संज्ञा के साथ आती हैं वो क्या होती हैं, विश्लिष्ट होती हैं। जैसे ये क्या है, राम एक व्यक्ति का नाम है और ये संज्ञा है। वृक्ष एक वस्तु का नाम है, ये संज्ञा है। लड़कों लड़कियों के लिए, ये सब संज्ञा के साथ आई हैं और ये अलग रहती हैं। ठीक है, और इनको क्या कहते हैं, विश्लिष्ट विभक्ति कहते हैं। फिर एक होती है जो सर्वनाम के साथ आती है, उसको संश्लिष्ट कहते हैं। जैसे कि उसका, किस पर, अब उसके साथ जोड़ दिया का तो उस तो हो गया सर्वनाम, जोड़ दिया का तो का हो गई विभक्ति। ठीक है तो ये कौन सी विभक्ति हो गई? संश्लिष्ट विभक्ति हो गई। किस पर? तो किस तो आपका हो गया क्या सर्वनाम, और आपके साथ पर जोड़ दिया तो पर क्या हो गया आपका? क्या हो गया? कारक हो गया। अब ये कौन सा कारक है पर आपका जल्दी से कमेंट करके बताएँ। अभी हमने पढ़ा ना अधिकरण में पर, में पे पर या फिर ऐसे पर, तो वहाँ पर आपका अधिकरण कारक हो गया, का के की, तो ऐसे संबंध ये दर्शाता है। क्लियर है? अतः के लिए जैसे जो शब्द हैं, अब यहाँ पर हमने इसको देखा, उसका, किस पर, तुमको, तुम्हें, तेरा, तुम्हारा, उन्हें, ये सब क्या है? संश्लिष्ट विभक्तियाँ हैं। यहाँ पर ध्यान रखना है कि तुम्हें, इन्हें, में, को और तेरा, तुम्हारा में का विभक्ति चिन्ह संश्लिष्ट है। अतः के लिए जैसे दो शब्दों की विभक्ति में पहला शब्द संश्लिष्ट होगा और दूसरा विश्लिष्ट होगा। जैसे कि तू प्लस रे लिए, तेरे लिए, तुम प्लस रे लिए, तुम्हारे लिए, ठीक है, मैं प्लस रे लिए, मेरे लिए। अब यहाँ पर क्या है, इसको एक तू क्या हो गया, ये तो हो गया जो आपका शब्द है संश्लिष्ट हो गया, और ये हो गया आपका विश्लिष्ट हो गया रे लिए। तो ऐसे ही ये क्या है, कभी-कभी संधि बनकर भी प्रयोग कर लिए जाते हैं। ठीक है, तो आपको याद क्या रखना है, आपको बस याद रखना है कि जो संज्ञाओं के साथ आती हैं उनको विश्लिष्ट कहते हैं, जो सर्वनाम के साथ आएंगे उनको संश्लिष्ट कहेंगे, और इतने में ही आप पहचान लेंगे। अगला दिया गया है यहाँ प्रत्येक कारक और उसकी विभक्ति के प्रयोग का परिचय उदाहरण के साथ दिया गया है। अब एक एक करके हम कारकों को पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले आता है आपका कर्ता कारक। तो कर्ता ने, कर्ता के साथ क्या आता है, ने आता है। तो कर्ता कारक जो है वाक्य में जो शब्द काम करने वाले के अर्थ में आता है उसको कर्ता कारक कहते हैं। दूसरे शब्द में क्रिया का करने वाला कर्ता कहलाता है। आप सब जानते हैं सब्जेक्ट कौन है, जो वर्ब को बताए, जो वर्ब को करे या फिर क्रिया को करे, जो काम करता है उसको ही तो कर्ता कहेंगे, उसको ही सब्जेक्ट कहते हैं। इसकी विभक्ति ने लुप्त है। जैसे मोहन खाता है तो मोहन ने खाना खाया है। इस वाक्य में खाने का काम मोहन करता है तो कर्ता क्या है, मोहन है। मनोज ने लिखित संदेश भेजा, इस वाक्य में क्रिया करने वाला कौन है, मनोज है, तो ये कर्ता हो गया। विशेष जैसे कभी-कभी का कारक में जो है ने चिन्ह भी नहीं लगता, जैसे घोड़ा दौड़ता है तो घोड़ा दौड़ता है में इसमें कारक चिन्ह नहीं लगा, लेकिन आपको पता है कि ये क्या है, घोड़ा क्या है, करता है यहाँ पर। ठीक है, तो आप कई बार अगर आपको कारकों का अच्छा ज्ञान है तो आप वर्ब और जो सब्जेक्ट है उसको भी पहचान सकते हैं। ठीक है, जैसे कारक चिन्ह किसके साथ लगते हैं, या तो आपके कर्ता के साथ लगेंगे या फिर कर्म को दिखाएंगे, तो आप इन चीज़ों को भी पहचान सकते हैं कि वाक्य किसके बारे में। क्लियर है। इसके बाद सामान्य भूत, जैसे इसके कुछ प्रकार होते हैं। सामान्य भूत में अगर कुछ वाक्य कहें तो राम ने रोटी खाई। आसन्न भूत में अगर वाक्य कहें तो राम ने रोटी खाई है। अब सामान्य भूत और आसन्न भूत में क्या अंतर होता है? सामान्य भूत मतलब रोटी खा ली है, खा चुका है, रोटी खा ली है, ये भूतकाल हो गया, ठीक है। और अगर कोई बहुत ज़्यादा भूत हो गया, मतलब काफ़ी देर पहले खाई थी तो खाई थी हो जाएगा, ठीक है। खाई मतलब अभी कुछ देर पहले खाई, और आसन मतलब अभी, मतलब जो इन दोनों के बीच का जो एक पूर्ण भूतकाल है और जो सामान्य भूतकाल है उनके बीच का जो समय है उसको कहेंगे आसन्न भूत, ठीक है। तो राम ने रोटी खाई है, पूर्ण भूत हो गया, राम ने रोटी खाई थी, और संदिग्ध भूत हो गया, राम ने रोटी खाई होगी। अब आपको पता नहीं है, कंफर्म नहीं है कि खाई है या नहीं खाई है, तो होगी आ गया तो ये संदिग्ध भूत हो गया। ये आपको ऐसा नहीं है इनको स्किप कर दे, आपको याद रखने हैं कि किसको कैसा सेंटेंस सामान्य भूत का बनता है, कैसा आसन्न भूत का बनता है, कैसा पूर्ण भूतकाल का बनता है और कैसा संदिग्ध भूतकाल का बनता है, ठीक है। भूतकाल यानी कि आपका जो निकल गया है, पास्ट था जो। तो ये सेंटेंसेस आपके पूछे जाते हैं, आपसे सेंटेंस दे देंगे, पूछेंगे कि ये किस प्रकार का वाक्य है, ये सामान्य भूतकाल का वाक्य है, आसन्न भूतकाल का वाक्य है, पूर्ण भूतकाल का वाक्य है या फिर संदिग्ध भूतकाल का। ऐसे ही वर्तमान में और भविष्य में भी आते हैं तो उनको भी हम पढ़ेंगे। अभी यहाँ पर भूतकाल के लिए याद रखें। क्लियर है। कर्ता ने विभक्ति चिन्ह का प्रयोग कहाँ नहीं होता, ने विभक्ति का प्रयोग निम्नलिखित स्थितियों में नहीं करते, ठीक है। तो कर्ता ने, कर्ता के साथ ने विभक्ति चिन्ह का प्रयोग कहाँ कहाँ नहीं करते, अब ये देखने वाले। अभी तक देखा कहाँ पर होता है, कहाँ नहीं होता, इसको देखते हैं। वर्तमान और भविष्य कालों की क्रिया में कर्ता के साथ ने का प्रयोग नहीं होता। जैसे गोपी जाता है, गोपी जाएगा, ठीक है, यहाँ पर ने का प्रयोग नहीं करेंगे। लेकिन गोपी आपको पता है करता है, जा कौन रहा है, क्रिया कौन कर रहा है, गोपी कर रहा है। जाने का काम किसके द्वारा किया जा रहा है, गोपी के द्वारा। तो पता तो है आपको कि ये करता है, ये सब्जेक्ट है, लेकिन यहाँ पर ने आपको विभक्ति चिन्ह का प्रयोग नहीं किया, ने आपको नहीं जोड़ा, लेकिन फिर भी आपको पता है कि करता है, तो यहाँ पर इसका ने का प्रयोग नहीं करते जहाँ पर वर्तमान या फिर भविष्य काल की बात की जाए। अब अगला है बकना, बोलना और भूलना। ये क्रियाएं यद्यपि सकर्मक क्रियाएं हैं, लेकिन फिर भी अपवाद स्वरूप सामान्य, आसन्न, पूर्ण और संदिग्ध भूतकालों में कर्ता के साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होता। जैसे वह गाली बका, वह बोला, वह मुझे भूला, इसके साथ ने का प्रयोग नहीं होगा, ठीक है। इसके अलावा हमने अभी क्या देखा, कर्ता ने, ठीक है। इसके बाद कर्ता में को का प्रयोग, कर्ता में कभी-कभी को का प्रयोग भी करते हैं, जैसे विधि किया, चाहिए आदि, और संभाव्य भूत जैसे जाना था, चाहिए, करना चाहिए था में कर्ता को, कर्ता को के साथ आता है। जैसे राम को जाना चाहिए, अब यहाँ पर कर्ता किसके साथ आ गया, को के साथ आ गया, लेकिन यहाँ फिर भी राम क्या है, को है, आपको पता है। राम को जाना था, जाना चाहिए था, ये सब क्या है आपके कर्ता को के साथ आ गए। तो यहाँ पर आपका को भी कहीं कहीं प्रयोग हो सकता है कर्ता के साथ, ये चीज़ याद रखें कुल मिलाकर, ठीक है। बात इतनी सी है। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ आई होंगी, आप पहचान पाएंगे। अब वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो के लिए।
और अगर आप मोर अपडेट्स चाहते हैं तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप study for civil services के किसी भी पेड ग्रुप को लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई डिटेल को फॉलो कीजिए। Thank you for watching this video. स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें, पढ़ाई करते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.